दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज जिस रेलवे लाइन के बारे में हम लोग जानने के लिए जा रहे हैं वो है bhopal ramganj mandi rail line. आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे भोपाल जंक्शन और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे रामगंज मंडी जंक्शन। तो कहने को ही ये केवल bhopal ramganj mandi rail line है। आप यहाँ पे जब देखेंगे तो वास्तव में ये जो रेल लाइन है ये संत हीराद्रम नगर से जो है bhopal ramganj mandi rail line निकलती है, न कि भोपाल से। आगे बढ़ने पर हम लोग सारे रेलवे स्टेशन भी देखेंगे, लेकिन पहले हम लोग ये जान लें कि संत हीराद्रम नगर से निकलने के बाद घटोली तक का जो सेक्शन है केवल यही निर्माणाधीन रह गया है। रामगंज मंडी से घटोली तक का जो सेक्शन है आप दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे, रामगंज मंडी से झालावाड़ सिटी हो-, होते हुए घटोली तक का जो सेक्शन है वो तैयार हो चुका है। और झालावाड़ से लेकर के उज्जैन तक का जो नई रेल लाइन का प्रोजेक्ट है वो भी हमारे चैनल पे अभी थोड़ी देर पहले ही अपलोड किया गया है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो वास्तव में ये जो रेल सेक्शन अब रह गया है वो है घटोली संत हीराद्रम नगर जो रेल लाइन है। तो आइए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं इसमें कौन-कौन से नए रेलवे स्टेशन हैं। भोपाल से निकलने के बाद संत हीराद्रम नगर तो है ही। संत हीराद्रम नगर से आगे बढ़ें तो पहला रेलवे स्टेशन जो हमें देखने को मिलता है श्यामपुर, और फिर आगे बढ़ने पे जो रेलवे स्टेशन है वो है नरसिंहगढ़, और उसके बाद फिर है ब्यावरा राजगढ़, और ये गुना सेक्शन वाला लाइन है, ये है रायगढ़, अ, मतलब कि उसके बाद है फिर खिलचीपुर, और फिर है भोजपुर। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये भोजपुर का जो रेल लाइन है ये है भोजपुर। और उसके बाद फिर यहाँ पे दोस्तों फाइनली घटोली। तो घटोली से आगे का जो सेक्शन है वो सिंगल प्लस इलेक्ट्रीफाइड है, अकलेरा, अमेठा, उसके बाद फिर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जूना खेड़ा, झालर, झलरा पाटन, फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि झालावाड़ सिटी, जुलमी और फाइनली रामगंज मंडी जंक्शन। तो ये सब तो रेलवे स्टेशन के नाम हो गए। अब ये जो मक्सी गुना का जो रेलवे सेक्शन है ये bhopal ramganj mandi rail line के बन जाने से ये भी कनेक्ट हो जाएगा। भोपाल से आप जो है गुना को भी जा सकते हैं वाया ब्यावरा राजगढ़। इसका जो डिटेल रिपोर्ट है वो ऑलरेडी मेरे चैनल पे दिया जा चुका है। bhopal ramganj mandi rail line का ये शायद तीसरा या चौथा लेटेस्ट अपडेट मैं दे रहा हूँ।
तो अगर आप इस रेल लाइन के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, इसके इंपॉर्टेंस वगैरह, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आइए दोस्तों, अब हम लोग ये देख लेते हैं कि इस रेल लाइन के जो लेटेस्ट अपडेट है वो क्या है। दोस्तों, ये जो अपडेट मैं आपको दे रहा हूँ ये लाइव वीएनएस नाम के न्यूज़ आर्टिकल से दे रहा हूँ और ये यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि 27 दिसंबर का ही जो है ये रिपोर्ट है। इसमें लिखा है, कमिश्नर ने की ramganj mandi से भोपाल तक रेल लाइन निर्माण कार्य की समीक्षा। इसमें क्या दिया हुआ है लेटेस्ट रिपोर्ट में देखते हैं। कमिश्नर डॉक्टर पवन शर्मा ने मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ramganj mandi से भोपाल तक की नई रेल लाइन निर्माण के कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने रेलवे और राजगढ़, सीहोर तथा भोपाल के कलेक्टर्स को निर्देश दिए कि वे नई रेल लाइन के निर्माण कार्य में तेजी लाएं, भूमि अधिग्रहण के प्रकरणों को सामान्य पूर्वक कार्रवाई करें। इसके आगे इस न्यूज़ आर्टिकल में लिखा है कि बैठक में रेलवे के मुख्य परियोजना प्रबंधक विजय पांडे, सीहोर कलेक्टर प्रवीण सिंह, राजगढ़ के प्रभारी कलेक्टर और भोपाल के एडीएम हरेंद्र नारायण सहित रेलवे के अधिकारी वसीम उपस्थित थे। बैठक में राजगढ़ के प्रभारी कलेक्टर ने बताया कि नरसिंहगढ़ के 20 गांवों के प्रभावित किसानों ने 19 गांवों के किसानों का भुगतान हो गया है और शेष एक गांव के प्रभावित को आगामी 10 दिन में राशि भुगतान कर दी जाएगी। छह गांवों में से चार में भी अवार्ड पारित की कार्रवाई की जा चुकी है। कमिश्नर डॉक्टर शर्मा ने रेलवे को मुरम आदि के लिए दो गांवों में संयुक्त भ्रमण कर अमृत सरोवर के रूप में जमीन आवंटन के निर्देश दिए हैं। उन्होंने न्यायालय में भूमि अधिग्रहण संबंधी प्रकरणों में भी समन्वय से जवाब आदि प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने अन्य प्रकरणों में भी त्वरित कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। बैठक में सीहोर कलेक्टर ने बताया कि सात बिंदुओं में से दो का निराकरण हो गया है। उन्होंने बताया कि ग्राम इमलिया में धारा तेईस का प्रकाशन हो गया है और मुआवजा वितरण जारी है। ग्राम बैरागढ़, आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, सुमान, बिछिया, इमलिया, हसन एवं दोराहा में भी धारा तेईस का प्रकाशन हो गया है और किसानों को अवार्ड राशि दी गई है। श्यामपुर में भी प्रभावितों को मुआवजा राशि दी जा रही चुकी है। रेल लाइन निर्माण में तीन अतिक्रमण की बाधा भी दूर की गई है। बैठक में भोपाल के एडीएम हरेंद्र नारायण ने बताया कि भोपाल के ग्राम मुगालिया हाट, दौलतपुर, टिकरिया, मीरपुर वीरान और झिरनिया में धारा तेईस की कार्यवाही जारी है, जबकि बरखेड़ा बोंदर में धारा उन्नीस की कार्यवाही शेष है। कमिश्नर ने उक्त प्रकरण में शीघ्र कार्यवाही के निर्देश दिए हैं। उन्होंने शासकीय भूमि को रेलवे के लिए हस्तांतरण का प्रकरण शीघ्र प्रस्तुत करने के लिए भी कहा है। रेल लाइन निर्माण में निषादपुरा के अतिक्रमण हटाने पर भी रेलवे को उचित प्रस्ताव जिला प्रशासन के समक्ष प्रस्तुत करने के निर्देश दिए हैं। तो दोस्तों, यही था एक रिपोर्ट। आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे कि ये लाइव वीएनएस का जो न्यूज़ आर्टिकल का रिपोर्ट था, लेटेस्ट अपडेट, वो मैंने आपको दिया। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। भोपाल रामगंज मंडी से रेल लाइन से जुड़े हुए या फिर इस रेल लाइन के बारे में अपडेट जानने के लिए जो लोग उत्सुक हों उनके साथ आप इस वीडियो को साझा कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए जय, इसके लिए हार्दिक शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।